Hello guys, this is Ramdev and welcome once again in my YouTube channel आज हम बात करेंगे Wix Vapor Bomb की इसके इस्तमाल ज्यादादर सिर्दर्थ और सर्दी जुखाम को दूर करने के लिए करते हैं पर क्या आप जानते हैं कि इस चोटी से डीबी में चिपे कितने प्रकार की परिशानियों को दूर करने वाले उपाए भी है अगर आप इने जानना चाते हैं तो ये वीडियो एंड तक देखना ना बुले और अगर आपने मेरे इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इससे सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर गर में मौस्किटो रिपेलेंट खत्म हो गया है तो विक्स का इस्तमाल आप मच्छर दूर बगाने के लिए भी कर सकते हैं सोने से पहले हाथ पेर और सरीट के खुले इसे पर विक्स लगएं जिससे मच्छर पास नहीं आएंगे इसके अलवा ये काम करता है चेहरे पर जूरियां और मौसो को कम करने में ये विक्स तोचा की साब सफाई करके मौसो को कम करता है इसके अलवा इसमें मिला हुआ तेल चेहरे की जूरियां को कम करने में भी मदद करता है अगर आपको pregnancy के दोरान stretch mark हो गए हैं तो उसे भी ये remove करता है तो अच्छा में होने वाले stretch mark दूर करने के लिए Wix Vapor Up एक अच्छा उपचार माना जाता है इसका उपयोग नियमेत रूप से कीजिए जल्दी आपको एक अच्छा परिणम देखने को मिलेगा इसके अलाव ये अच्छा है स्कीन को मोश्यूराइजर करने के लिए ड्राय स्कीन में न मिलाने के लिए ये वैपर अप एक बैतरी उपचार का काम करता है ड्राय स्कीन वाले इसका उपयोग कर आसानी से लाब उठा सकते हैं इसके अलावा सरीर पर कटे फटे जगहों से निकलने वाले खून के रिसाओ को बंद करने के लिए विक्स में थोड़ा सा नमक मिला कर लगाए इससे तुरंदी आपको फायदा देखने को मिलेगा और अगर आप बारिस की सीजन में कीट पतंगो या मक्हियां से परेशान है तो खाने की टेबल पे मक्हियां को दूर बगाने के लिए वेपर अपकी डिबी को खोल कर रख दे आसपास की जगहों से मक्ही नहीं मिलेगी और अगर आप साइनस या माईग्रेन की प्रोब्लम से परेशान है तो इसको आप फॉर एड पे लगाए माईग्रेन या साइनस का जो पेइन होता है वो असानी से दूर हो जाएगा और इसके अलबा अगर आपको सरीर में कहीं पर भी muscles pain या joint pain है तो उसमें भी ये बहुत ही beneficial है इसके अलबा अगर आप crack hill से परिसान है सर्दियों की season में खास करके बहुत सारे लोग परिसान हो जाते हैं तो ये एक बहुत ही अच्छा रामबार इलाज है crack hill के लिए ये कुछी दिनों में crack hill को पूरी तरह से हिल कर देता है crack hill में इसको रात को लगाए और रात को लगाने के बाद सूती कपड़े के जो सोक्स होते हैं वो पहन ले इसके अलवा ये बहुत ही अच्छा है नाखुनों को सफाई करने के लिए मैनिक्योर या पैडिकॉर के दोरान जब नाखुनों पर थोड़ी सी विक्स लगा कर अगर छोड़ देंगे तो ये नाखुनों को पूरी तरह से स्वस्त कर देगा इसके अलवा अगर आपको नाखुन में फंगल इंफेक्शन है तो उसे भी ये क्योर करता है दोस्तों तो ये था हमारा आज का वीडियो विक्स वेपरब्ट के चमतकारिक प्रयोग पर अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक और सेर करना ना बुले और अगर आपने मेरे इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो इन फ्यूचर वीडियो से वो आपको मिल सके मैं ऐसे बहुत सारे वीडियो अपलोड करता रहता हूँ और आगे भी करता रहूँगा तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए God bless you, take care and bye bye